जय द्वारकाधीश, जय काल भैरव, जय मेलडी। तो आज टॉपिक है सुबह सुबह कोई आपके बारे में क्या सोच रहा है। 15 अक्टूबर शनिवार के लिए है ये रीडिंग एंड हमने लिए हैं दो ऑब्जेक्ट। पहला है ये tarot, ठीक है, traditional Rider Waite tarot, and दूसरा जो है वो है फेरी टेल ओरेकल, ठीक है। तो चलो सबसे पहले हम करते हैं कुछ सेकंड्स के लिए मैनिफेस्टेशन रीडिंग, हमें अंडरस्टैंडिंग गाइडेंस के लिए मिले, ठीक है। तो चलो अब करते हैं हम कार्ड्स की शफलिंग और देखते हैं भी कौन से कार्ड्स हमें आज मिलते हैं एंड क्या उनका मतलब होता है, ठीक है। जो घटनाएँ हमारे साथ घटती हैं क्या उनका मतलब है एंड उनसे हम क्या सीख सकते हैं, वो सारी चीज़ें आज हम जानते हैं इस रीडिंग में। सुबह सुबह कोई आपके बारे में क्या सोच रहा है, ठीक है। 1 2 3 4 5 6, चलो 6 कार्ड आ चुके हैं। दो बार शफल करता हूँ और कोई कार्ड आ गया तो हम उसे ले लेते हैं, ठीक है। हाँ चलो <clears throat> एक दो बार और शफल करते हैं, ठीक है। तो चलो हम इसी 6 कार्ड से रीडिंग करने वाले हैं, ठीक है। I hope you could see the cards as well. मैं फोकस करता हूँ यहाँ पे। एंड जो पहला कार्ड है वो है द मून, यानी कि पाइसिस साइन, मीन राशि। एंड जो लास्ट का कार्ड है वो है द फूल। तो मेजर अरकाना की शुरुआत हमें यहाँ पे दिखी है। एंड ये जो कार्ड है इसका जो साइन है वो है मीन राशि, यानी कि राशियों की सबसे आखिरी राशि, मोक्ष की राशि, ठीक है। देखो भाई द मून यहाँ पे आ चुका है एंड द मून का मीनिंग है <clears throat> ये पर्सन जो है वो डीप थिंकिंग कर रहा है, उसकी सोच बहुत ज़्यादा अफेक्ट हो रही है यहाँ पे। अब ये पर्सन अगर प्रैक्टिकल माइंडेड है तो शायद ये समस्या सिर्फ कुछ घंटों के लिए, कुछ लम्हों के लिए हो सकती है, ठीक है। लेकिन अगर हम बात करें कि ये पर्सन अगर इमोशनल है, ठीक है, या फिर कम्युनिकेशन करने के लिए लिटरली तड़प रहा है, तो ये जो भावनाएं हैं वो कुछ हफ्ते तक भी प्रबल रह सकती है, ठीक है। नेक्स्ट जो हमें अंडरस्टैंडिंग आ रही है वो ये है कि कहीं ना कहीं ये पर्सन अपने आप को एक्सप्रेस करना चाहता है। अब वो कितने जल्दी अपने आप को एक्सप्रेस करता है और किस ढंग से, ये भी जानना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कई बार जल्दबाजी में कुछ ऐसा मूव करते हैं जिसके लिए या तो आप रेडी नहीं होते, या तो आपको लगता है कि भाई ये क्या था। <laughs> ओके, जैसे कि किसी किसी को जो पर्सन है वो शांति प्रिय पसंद आता है, ठीक है, या फिर किसी के हिसाब से कि वो अगर एग्रेसिव है तो वैसे पसंद आता है। उनकी बोली भाषा कैसी है, राउडी है, वो शांत है वगैरह। ऑल ऑफ ए सडन अगर आप उनके अंदर ये बदलाव देखें तो आपको भी शायद कुछ हड़बड़ाहट हो सकती है। आप या तो मुस्कुरा सकते हो या फिर आप इनके ऊपर गुस्सा भी हो सकते हो। ऑब्वियस है, अगर प्यार है तो किसी कारण से ही प्यार हुआ है, लेकिन अगर ये उसके विपरीत बिहेव करे तो शायद वो आपको पसंद नहीं आएगा। जो लास्ट का कार्ड है वो है द फूल, एंड वही यहाँ पे जाननी काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है कि इस पर्सन को अपनी, अपने एटीट्यूड को नहीं छोड़ना है, ठीक है। हालाँकि ऐसा हो रहा है कि जो बदलाव आ रहे हैं वो जानबूझ के नहीं कर रहे हैं, वो सबक सीखना चाहते हैं, वो कुछ अंडरस्टैंड करना चाहते हैं, ठीक है। एंड मेरे हिसाब से ये पर्सन को लग रहा है कि अब अगर वो आपसे दूरियाँ नहीं बना सकते या फिर नहीं बनाना चाहते तो एटलीस्ट आपको कम्युनिकेट करके ये बता ज़रूर सकते हैं। नए सिरे से जीवन की तरफ देखना चाहते हैं। अगर आप इसको सपोर्ट करें तो ये और भी बेहतर तरीके से काम कर सकते हैं। सेकेंड जो कार्ड है वो है क्वीन ऑफ पेंटिकल्स। ये कार्ड बहुत बार आ रहा है। Taurus, Virgo, Capricorn, earth sign, मिट्टी तत्व। प्रैक्टिकल माइंडेड है, लेकिन कहीं ना कहीं अब इसका दिल नहीं लग रहा है। हाँ, ये डिसीजन मेकर हैं, आज भी ऐसे स्ट्रिक्ट डिसीजन लेता है जिसके कारण शायद लोगों की रूह कांप जाए कि भाई पता नहीं क्या करे वगैरह। लेकिन हाँ, एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सिक्लूडेड रह रहे हैं, अकेले रह रहे हैं और काफ़ी अकेलापन महसूस कर रहे हैं। अब अगर ये अकेलापन बर्दाश्त नहीं हो रहा है तो किसी ऐसे के तलाश में हैं जो इनके दिल को सुकून दे, और आप उस कैटेगरी में ज़रूर आते हो। यहाँ पे हम फ्रेंड को तो इन्वॉल्व नहीं कर सकते, बिकॉज फ्रेंड के साथ आप हर बार अपने दिल की बात साझा करें ऐसा मुमकिन नहीं होता। तो क्या इंपॉर्टेंट है कि आप इस व्यक्ति को समझें। क्वीन ऑफ पेंटिकल्स है तो एक स्ट्रेट फॉरवर्ड एटीट्यूड यहाँ पे एक्सपेक्टेड है। वही हमने यहाँ पे देखा द मून में कि अगर ये पर्सन अपनी भावनाओं को कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं तो डायरेक्टली आपसे कम्युनिकेट कर सकते हैं, यहाँ तक कि फ़ोन पे फ़ोन भी आपको कर सकते हैं। अब यहाँ पे कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनके हिसाब से भाई उन्होंने हफ्तों से फ़ोन नहीं किया और ये रीडिंग देख के हमें लगा कि वो फ़ोन करेंगे, अब पता नहीं वो करेंगे नहीं करेंगे। भाई देखो, जैसे मैंने कहा कि अगर ये प्रैक्टिकल माइंडेड हैं तो ये सोच समझ के निर्णय लेंगे, लेकिन जिनके हिसाब से ये कंट्रोल नहीं कर पाते वो फिर अपना आपा खो के आपको डेफिनेटली कांटेक्ट कर ही देंगे।
नेक्स्ट कार्ड है यहाँ पे, वो है knight of cups, Cancer, Scorpio, Pisces. I think इनकी एक ही फ़िलहाल मजबूरी है कि वो अपने दिल की धड़कन को सुन रहे हैं, सुन चुके हैं और इसको नज़रअंदाज बिल्कुल नहीं कर सकते। इसी वजह से ये आपसे कम्युनिकेट करना चाहते हैं। अगर आप इनके सामने कुछ बातें रखते हैं कि लेट्स गेट मैरिड या फिर कंटिन्यू आवर रिलेशनशिप, तो वो भी करने के लिए शायद ये पर्सन रेडी हो सकता है। बिकॉज जैसे हमने कहा कि अब ये पर्सन अकेलापन बर्दाश्त नहीं कर पाता। हाँ, ऐसा होता है कि जब तक कि हमें हमारा गोल ना मिले हम बहुत कोशिश करते हैं, चाहे वो पैसा कमाना हो, शोहरत कमानी हो, लेकिन फिर एक मोमेंट ऐसा आता है जब हमें लगता है कि कोई तो हो हमारे लिए। एक क्लासिक एग्जाम्पल जस्टिन बीबर, हालांकि सभी का एग्जाम्पल है, उसने कहा था कि यू नो इतने साल के अंदर उसे खुद को सेटल देखना है with children and with money. आज वो क्या है आप खुद देख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट कार्ड है यहाँ पे, वो है page of swords, again communication का साइन, ठीक है, जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस के लिए एयर साइन है ये। तो यहाँ पे जो हमें दिख रहा है कि ये पर्सन अपनी भावनाएं आप तक पहुँचाने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। अब ये भावनाएं कैसे पहुँचेगी, जैसे कि आपको यहाँ पे बादल दिख रहे हैं, बादल कभी छटते हैं, कभी आते हैं, कभी हमें सूरज दिखता ही नहीं, कभी आसमान भी नहीं दिखता, और कभी-कभी ढूंढने पर भी एक भी बादल हमें नहीं दिखता। उसमें से कौन सा बादल बरजे, बरसेगा और कौन सा गरजेगा हमें नहीं पता। उसी प्रकार से ये जो कम्युनिकेट करना चाहते हैं, जो मैसेजेस कर रहे हैं, उसके कौन से मैसेजेस आपको मिलेंगे, किस मैसेजेस का अर्थ होगा कि आई वांट यू बैक, किसका अर्थ होगा कि I don't want to talk to you, शायद ही आप उसे डिफ्रेंशिएट कर पाएंगे। इसलिए हमने कहा कि जब, अ, मून इनके ऊपर भारी हो तो कुछ ऐसे भी बातें कर सकते हैं जो शायद आपके समझ के परे हो, लेकिन यहाँ पे कार्ड आता है द फूल, तो ये बस अपनी दिल की चाहत को फॉलो कर रहे हैं और कुछ नहीं। नेक्स्ट कार्ड है वो है page of pentacles. I think एक कोशिश ये रहेगी उनकी कि खुद को स्टेबल करना है। तो अगर ये कम बैक करते भी हैं तो उसके पीछे इनका एक हिडन मोटिव एजेंडा भी है, उनको स्थिरता प्रा-, पानी है अपनी ज़िंदगी में, ठीक है। शायद वो असंतुलित हो गए हैं, इम्बैलेंस हो चुके हैं, इसी वजह से बैलेंस करने के लिए ये आपसे कनेक्ट करना चाहते हैं अगर आप उन्हें एक मौका दे तो। ये जो लास्ट का कार्ड है वो है द फूल। तो ये एक ऐसी ज़िंदगी शुरू करना चाहते हैं नए सिरे से, जहाँ पे इनके मन में कोई भी सवाल ना हो। अब जान लेते हैं अगर आप दोनों मिले और कोई डिसीजन ले, चाहे वो साथ में आगे बढ़ने का हो या फिर यहीं पे किस्सा बंद करने का हो, तो ये नए सिरे से अपनी ज़िंदगी शुरू कर सकते हैं। अब देखते हैं फेयरीटेल ओरेकल से हमें क्या रीडिंग मिलती है। चलो करते हैं कार्ड्स की shuffling and here we go. ठीक है, देखते हैं हमें कौन से कार्ड्स मिलते हैं एंड हम करते हैं मैनुअल शफल। सिर्फ पाँच कार्ड हम चुनेंगे, देखते हैं वन टू थ्री, ये आ गया फोर और फाइव। ठीक है, तो पाँच कार्ड आ चुके हैं। देखते हैं अब हमें यहाँ पे क्या रीडिंग मिलती है, क्या सारे कार्ड स्ट्रेट हैं। Yes, so let's connect to it. देखो जो पहला कार्ड है वो है पैशन। तो जो रीज़न है कि वो कम बैक क्यों कर रहे हैं आपके सामने प्रस्तुत है। पैशनेट है ये पर्सन एंड इस पर्सन के हिसाब से अब उसे कैसे भी करके आपके पास आना है और अपनी पैशन कंटिन्यू करनी है। ठीक है, सेकंड जो कार्ड है वो है म्यूचुअल अट्रैक्शन। मे बी वो आपकी तरफ और ज़्यादा अट्रैक्ट हो रहे हैं। काफ़ी ऐसे लोग होंगे जो सिर्फ पाँच दिन काम करते होंगे, फिर जिसके हिसाब से शनिवार और रविवार ये दोनों ऐसे यू नो डेज़ हैं जहाँ पे ये अपने दिल की सुनते हैं और इसीलिए शायद वो और ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं आपकी तरफ। हो सकता है आपका कोई रिसेंट पोस्ट या रिसेंट फ़ोटो उन्होंने पढ़ा होगा, देखा होगा और उसकी वजह से ये काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टेड है टुवर्ड्स यू और फाइनली आपसे कम्युनिकेट करना चाहते हैं। अगर ये कहीं दूर देश में भी हैं तो भी वहाँ से कम बैक कर सकते हैं। मैं जो कार्ड है वो लॉन्ग टर्म लव। शायद ये रिश्ता काफ़ी सालों से था, मजबूत था, लेकिन कुछ हुआ था जिसकी वजह से आपको शायद जवाब नहीं मिल पा रहे थे। अगर हम किसी की भी बात करें, जैसे कि मान ले एग्जांपल लेते हैं कि आप डॉक्टर के सामने बैठे, डॉक्टर बात ही नहीं कर रहे हैं, तो आपको क्या समझ में आएगा? बिल्कुल वही बात हम यहाँ पे देख पा रहे हैं। जो नेक्स्ट कार्ड है वो है intense love affair. That is the one which is happening over here. Intense love affair कि भाई अब ये पर्सन आपसे झूठ नहीं बोलना चाहता, ये दिल से आपकी परवाह कर रहा है, कर चुका है, करना चाहता है, इसलिए आपकी परमिशन चाहता है कि you should let this person be in your own heart. And जो फाइनल कार्ड है वो है इनिशियल फीलिंग्स। ये आपके प्रति और ज़्यादा सजग हो चुका है। जिनका सवाल है कि अब क्यों कांटेक्ट कर रहे हैं, बिकॉज इनिशियल फीलिंग्स हैं, फीलिंग्स अभी उभर रही हैं, फीलिंग्स जागरूक हो गई हैं, इग्नाइट हो गई है और इसलिए आपको इग्नोर नहीं कर सकते। ये था reading. I hope it will resonate. Thank you, take care, goodbye.